स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिप अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे मित्रो डॉक्टर बाबा साहिब आम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी अम्दावाद ना ज्योतिर मैं परिशर्मा आवेला चैटेन्य स्टूडियो मा थी मूं योगेंद्र पारेक आप सवनों अभिवादन करू जू गुजर्याती सहित्यनों इतियास तपासिये तो आठसो शाड़ा आठसो वर्षनी एक निराली सर्जन यातरा चैट आपनी युनिवर्सिटी ना उपक्रमें आपने गुजर्याती सहित्यनी प्रसिष्ट रचनाओ विशे वकत वकत बात करता रही शू हेमचंद्र आचारियस सुरिश्वर्जी थी लईने आजनी तारिक सुधीना खना सर्जकोनी घणी रचनाओ थी गुजर्याती सहित्य सम्रुत्य चैट आजे आपने महान गुजर्याती एवा विश्व विपूती महंदास करमचन गांधी इटले के महत्मा गांधी ची राष्टपिता महत्मा गांधी नी आत्मकथा विशे वात करेशों आपने उपक्रम आजे आत्मकथा ना सहित्य स्वरुपनी वात करवानों न थे गांधी जी जेवा सत जागरूत अने पोता नी अंदर रहेला अहंकार ने ओगालवा मत्ता अने महदन्शे सफ़ल रहेला मनुष्यने आत्मकथा लखवानी जरूर पड़े इवो प्रश्णता है स्वरुपनी दुरुष्टिये तपासिये तो आत्मकथा तो पोता नी सिद्धियो नू अने कहीं कंशे गमे तेटलो जागरूत सर्चक क्या आत्मकथा नो लेखक सवान रहे तो पड़ अहंकार ना प्रागट यहनी कथा बनी जाए सुक्ष्मारीते पन प्रगट थे जाए अथ्वा तो सात्वी कहंकार पन प्रगट था है अब अधी बाबत हो थी महात्मा गांती सभान हता यह ना मित्र जे रामदा से आग्रह करें कि तम्हें आत्मकथा लखो स्वामी आनन्दी तो इच्छा एवी हती के तेवो पहला आखी आत्मकथा लखीले आने पची पुस्तक स्वरूपे प्रगट था है गांती जी पासे एटलो समय नोतो राष्ट्र ना प्राण प्रश्णों विशे अत्यंत सक्री आता आत्मकथा लखवानू शरू करू दिय सब्सक्राइब देशने आजादी मलवाने अजी 22 वरस ने वार हती बेद आइका करतां वधु समय ने वार हती माहत्मा पदने विशे पोताने सन्मान पुरुवक जेलोको माहत्मा केता ये बाबते पोते अंदर थी दुखी आता पोते अल्प आत्मा चे वार्टनू पूरे पूरु भान हतु आत्मा कथा लखाई त्यारे अजी दांडी कुछ बाकी हती मादिवभई देशाईनू अवसान नवतु थयू मादिवभई आया था ता कस्तुर्भा पन है था पांचमा पुत्र तरीखे जेमने गणेला एवा श्री जमनालाल बेजाज पन है था जीनानू डैरेक एक्शन बाकी हतूँ तो एंद छेड़ों चलवल ह Tell ह지äg गनू बद्धू बाकी हतूँ कि माहन उपवासों भाकी हता हरी जनूना मंदिरी प्रवेशनी बातों भाकी हती गांधी जीना जीवन मां महत्वनी जे सिद्धियों गणिये एना घणा प्रक्रणों हजी आववाना बाकी हता त्यारे गांधी जीवनी आत्मकथा अपन्ने बढ़ाई चे गांधी जीए छेले पोता ना जीवन नी ये बाबेतो विशे पन एकज वाक्या मां करिऊ चे के हवे तो मारू जीवन ब्रदानी सामे खुल लो चे आ मतलब नू केक विदान करी ने पोता नी आत्मकथा ने आटो पिली दी चे स्वामी आनननो आग्रह तो के समगर पने पहला आत्मकथा लखी नाखे आने पची पुस्तक स्वरूपे प्रगट था है गांधी जी पासे समय नो अभाव होवाना कारण एमने आत्मकथा नी प्रस्ताव नामा लख्यू चे के नवजीवन माटे नीमीद पने कशुक तूते थी तेमनी आत्मकथा एटले के सत्यना प्रयोगो सत्यने केंद्रमा राखी ने तेमने करेलू जीवन नो कार्यशील अभिगम अने तेमनू जीवन कारिया अब तावार प्रगड थोयो नवजीवन माँ अने पच्ची ग्रन्थास्त था विश्वविख्यात महापुरुष्टरीखे विश्टरीला मोहन नामना मानस्नी आत्मकथा चे पांच भागमा विश्टरी चे तेतालीस प्रक्रण चे गांधी जीना जीवन विशे कशुद ना जानतो हो एवो मनुष्य कदाच विश्वमा भाग्या जमाला है कई ने कई थोड़ी माहीती हो है आत्मकथा विशेव व्याख्यान करवानों पहलो आशय अथवा सिद्धो प्रात्मिक उपक्रम एटलो चे के शूं अतु एवो आ मानस्नमा और ये आपने एमनीज वानी थी सांबड़िये ची ये अथवा एमनीज लेखनी थी जे लखायू चे वांच वादो चे तो एक विद्यार्थी तरीके एक एक जिग्नासु तरीके जयारे आपने आत्मकथा पासी जही है त्यारे आपनने एक एवा मानस्नी जीवन यात्रा माती पसार थवानी तक मलवानी चे के जेमने रूबरू के प्रत्यक्स थया होई है एवो आनन थाई इवो अनुभव थाई अने पोवताना जीवन विकासने संदर भे नवे सर्थी विचारवानी घणी तक प्राप्त थाए गांधी जीना जीवन ने घडतर नी घणी बदी विगतो आपनने जे रिते मलल चे तेमा एक सतत जागरूत दरेक शन ने विश्य जागरूत दरेक कारिया ने विश्य जेमने सतत सुक्ष्मता पुरुवक आत्म मन्थन करूँजे इवा व्यक्तिनी आक थाजे कुई पर मानस पोता ना जीवन ने विशेव पोता न अक्षेत्रमा सफ़ड थवा इच्टो होई तो आजे मबलक सहित्य उपलब्द थाए जे सफ़ड थवा नी सब्तपदी थी मांडी ने केटला पुस्तको माला जे आउ टो विन फ्रेंड्स आएक एवा मानस ने कथाज जे विश्व शांति न वकी लता हो पॉर्वेंदर जिवा गाम्मा पॉर्वेंदर शेहर मा अडार्शो ओगनसित्य नी बीजी ओक्टोबरे दिवान कुटुम्मा गांतिजी नो जन्म थयो नाम पड़ि मोहन अडार्शो ओगनसित्य नी बीजी ओक्टोबरे पॉर्वेंदर मा घणा बालकोनो जन्म थयो वाश है गुजरात मा घणा बालकोनो जन्म थयो वाश है बारत माने विश्व मा घणा बालकोनो जन्म थयो वाश है परन्तु मनुष्य जाती ना इत्यास नी आये के भी ख्षाण हती के समगर मानव जातने सदियो सुथी पची जे मानस दोरवने आपपानो हतो ए मानस नो जन्म पोर्बेंदरमा अढार सु अगन सित्य ने बीजी आक्टोबर थर हतो महंदास को इंटरनेश्टल स्कूल मा भण्यान होता जिवननो प्रथम तबक्को अभियास नो जे प्रथम तबक्को के वा ये तबक्को ठिक ठिक जानी ती पान ते छता आजे प्रात्मिक शिक्षण जे लेवले विश्त्री चुक्यू छे अथवात वक्री चुक्यू छे एनी सरखामनी एनी तुलना ए जोई ये तो बू साधारन स्कूल मा भणेला तरतज प्रात्मिक अवस्थामा पोर्बेंदर छोडी ने राजकोट आउवानु थयू ग्राती जी जे शालां मा भेनिया तहे शाला आजी मात्मा गांती नामती जानीती चे एक स्मारक तरीखे तो कोईपन व्यक्ति नी जीवन यात्राने तुपासीये तो बाढ़पन शाला जीवन तयमने मेरवेली केलो वनी आब दा महत्वना मुकामो ह को ये ग्रामीू ठ महां पुरुष्ट रिखे कई रीते विक्सी शेक्या ये जानमा माटी निचीगिना आशा आपने थवी जुए अन्ने तो आपने ये आत्मकता सुधी पहुंची शेक्या आजे आपने जियारे वात करी रहाची ये त्यारे गांधी जीना समय मां एमनी साथे काम करीव होई एवा मानसों नी छेल लिपेडी नौमा द्यस्मा दैकामा जिवी रही जै क्यां क्यां थोड़ाक लोको है आच्छे बहुँचा लोको उग्णिस्सों 50 पची सुर्थालीस पची अड़्तालीस पची जेलोको जन्मा लिद्यो छे के 40 ना दैका पची जेलोकोना जन्मा थहो हो जमने आजे बारत ना इतियास मा भारत ना पुतकाल मा स्वातेंत्र संग्राम मा रश छे तेमने गांधी जी नी आत्मकता माती पसार थो गुए अनि ये जिग्नाचा ने संतोश आए तो गुजराती साहित्य ने विशेज नहीं गुजराती साहित्यमा प्रगड़ थे लिया स्रेष्ट आत्मकता ने विशेज नहीं परंतु विश्वनी स्रेष्ट आत्मकता विशे सन्मुक्त है शकाए इवुशू हतु कि जे मोहन मा थी महत्मा नी आखी यात्रा संभव बने चे मोहन नमना बालक ना जीवन मा पेली जवाते धर्म परायन कुटूम माले चे पिता दिवान चे माता धर्मनिष्ट चे भारतिय ग्रुहिनी ना परमपरागत धार्मिक संस्कारो गांधी जी ने गल थुती मा माले चे बिजू सत्यनिष्ठा अने बालवय थीज एक गूण एमनी अंदर पड़यो छे के आचरण मा मुक्वा योग्य वस्तुने तरत आचरण मा मुक्वी अने त्याजवा योग्य वस्तुनो तरत त्याक करवो आज सवती मोटो प्रयोक्षी लभीग मतो खरेखर संस्कार तरीखे तद्दन सहज गणिशकाई तीवी बाबत बदाज जानता हो एवा प्रात्मिक पायाना अने अनिवारिय एवा संस्कारो बालवय थी गांधी जी आचरण मा मुक्वा योग्य जयारे बाल मोहन्य आपने घेर आवता सफाय कामदार उकाने अड़काई नहीं त्यारे मोहन ने वो प्रश्ण थाए जए आपने सव एक पिताना संतान चीए तो पिला सफाय कामदार थी मारे अबड़ चेट केम रखाए अब आपने जुई है तो एक आज्ञांकित पुत्र धर्मनिस्ट माता अभिगम शुँँ हतो उकाने अड़काई तो ते समय ना संदर्म मां जुई है तो आपने ते समय बारतिय प्रजाजीवन मां सहज पने संकडाए लो कूरिवास तरीखे नो आश्प्रुश्यतानों जे दाखलो हतो ते एक प्रयोक्षिल अभिगम साथे जीवता मोहन ने जुदु विचारवा और जुदु वर्तन करवा मजबोर करें जुदु विचारवू जुदु वर्तन करवू और पछी पोते एक नवी केडी कंडार्वी और पछी सदियो सुधी लोको ये रस्ते चाले ये प्रथम लक्षन बाढवई मां मोहन मां जुदु वा मले जुदु ये चे कि शू थाय चे तो एक आवो मानस बने सत्यवादी अरिश्चंद्र नाटक गणा जोई होशे वाँची होशे स्रवन पित्रु भक्ति नाटक ना संपर्क मा आएवा आशे परंतु गांधी चेतनामा आवस्तु कायमी संसकार तरिके सत्यवादी अरिश्चंद्र पासे थी पामे जीवन मा नभी बाबतों नी जानकारी प्रयोग नी भूमी काये जीवन मा उतारे चे एना एक एक प्रक्रणों आपन ने मले चे त्यातालीस प्रक्रण तरिके समग्र आत्मकता विश्यवाद एकज व्याख्यान मा थे शक्य न थी दरिक्ट प्रक्रण विश्यवाद करवानों आपने आत्म कथा थी एवी रिते सन्मूख थाईये के आत्म कथा पची आपना थी छेटी नहरे अने आत्म कथा वाँचवाने विश्य सक्रिया थाईया बालवई मां जयारे माता नी जे सुचना आती सला हाती के उकाने एड़काई नी ये सुचना नू पाल न करती वखते मोहंदास ने एभी खबर नो थी जीती के पोते आवी नानि नानि बाबोतोना सरवाला थकी मानव ताना सर्वच्च शिक्रे पहुच होएनों जया यूआकantis वरतन एक यूआग बगत्यूंबनेंचे आने मानव होवानी सार्थकताना सर्वच शिखरेपोंचेचे जिवन मां महान वरतों ने पोते जिवन मां उत्या आच्रन मां मुक्या एनी गाथाच्य सत्यशू, अहिंशाशू, अवपरिग्रशू, ये दरेक वस्तु जीवन मां क्यारे केवा तबक्के प्रवेश्य छे नी आकता जा बधाने मांटे पोते दर्म विशे, शिक्षण विशे, संपती विशे, रेनी करनी विशे, जीवन शैलीने विशे समग्र परंपरा मां साव जुदो पड़तु एव जबर्दस्त परिवर्तन कराईजा, त्यारेच चालीश वर्षणी वए हिंस्वराद लखी शाकाईजे 1925 सत्याविश मां प्रगेड थेली आ आत्म कथा पच्छी तो गणू विश्वरस नू जीवन भागी है तू पच्छी नू जीवन खुली किताब जीवुचे त्यां सुदिनो महिमावंत्य दस्तावेज आपनने मात्माना वरद हस्ते एना अस्ताक्षर मां माले अचे यह पसी मादियोबाई डिसाइनी डायरी ना भाग चे बावीश भाग चे प्यारे लाल जीए पूर्णा हूती माँ चार भाग आप्या चे जगत साहित्यमा घणा लोको ए एमना विशे लख्यू चे गणू मलवानू चे विश्वना कोई पन मनुष्यने विशे पूर्वे क्यारे आटलू दस्तावेजी करण थयू नतिलू दस्तावेजी करण मात्माना जीवन विशे थयू चे पने एवा विश्वमा असाधान मनुष्य तरिखे पंकायेला ओडखायेला गवरवंता भारतिय आने गुजर्याती एवा मात्मा ये पोतानी मात्रु भाशामा पोतानी आत्म कथा आपीछे आने मात्रु भाशानो गवरव वतारुचे आपने एक नौन पात्रबाबाच्चे तो में अगाव कईूतेम धर्मने विशे प्रयोक्षिल छे आचरणने विशे प्रयोक्षिल छे खोराकने विशे प्रयोक्षिल छे न्याई मेडववाने विशे क्रांतिकारी छे अपड़े जानियाची है कि आत्मकता लखी ये पहला एक पुस्तक है मिने लख्यों इन्द स्वराज ये पहला एक पुस्तक है पू दक्षिन अफरिकाना सत्याग्रणों इत्यास तो मातमा पौरबंदर मा बालक हता राजकोट मा किशोर हता अडार सो अठ्यासिना सप्टेम्बर मा इंग्लेंड विलायत गया बनवा माटे बैरिश्टर थवा विलायत मा ये नागरिक धर्म पामया नागरिक के वह हो बजिया पाया मा रहेला संस्कारों येने उगारी लिद प्रतिग्ना बध्य थएला मोहंदास विलायत बनवा जाये चाए ये प्रतिग्ना नू मुल्ये ने मातमा दरी खे विकस्वाम अमधत करेचे विलायत बनवा जावँ ए काळमा केटलों अगरू अतु आजना बालको ने आजनी पेटी ने आजना विद्यार्थीने नहीं सम पूतानी ग्न्याती मां थी प्रथम वक्षत दरियो पार करवाने निमिते तो नातबार करवा मां आवेला युवान मोहंदासना के ब्रश्ट थाये चे मानस विदेश जायेड ले आवी परंपरागत धार्बिक समझो जे समाज मां आती प्रजा जीविनना प्रवाव मां घड आती रूटी जडता हो ती रूटी बंजक पूरुष्टरी खे विश्तर है अन्य रूटी बंजक पूरुष्टरी खे ए जो ये तो विलायत जाये चे त्यारे पन जी ओ पोतानु धर्म चुकत नो थी करण के मांने वचन आई पूचा मांसाहर न करवा मध्यपान न करवा दारू न पीओ परुष्टरी गमन न करवा विलायत मां आँ त्रण प्रतिग्नावना पालन मां एना आत्मबल्ली कसोटी ताये चे घना दिवसो बाद एन्या शाकारी भोजन मढयेचे विलायत मां प्राणजीवन महता जिवा मित्र म सामेथी निमंत्रण मलतु होई परस्त्री नू एवा संजोगों उबाथाई त्यारे पन पोते बची जाएचे टकावी राखेचे अने ते चता मन्थी पन विशेही ने सेवय होई तो यहनी कबुलात करेचे मन्थी पन विशेही ने इच्छा राकी होई तो यहनी कबुलात जाते करेचे गांधी जीनी आत्मकतानू सवति मोटू पासू एचे के पोतानी राईजेवडी भूलने यहमने पाढ़ जेवी करेचे पोताना जीवनने विशे यहमने कहवा योग्य कोई वात टाली नथी पो बाला सुद्रम जीवा किस्सामा आपने जुईये तो साव तरछोड आयलो घायल थेयलो इजाग्रस्त थेयलो अंगोराना आथे जेने मार खादो चीवो बाला सुद्रम बैरिस्टर मोहंदास पासे दक्षिन आफ्रिकानों आप्राशन चे दुरूस्तो दुरूस्तो आवे करता यहें तो सुद्रम आखे त्यारे नीटे बेसी जाहिए औफिस सामा बैरिस्टर मोहंदास ना कारीयलीthat मां नीचे थुठवाता बैठेला सुद्रम शोीने मोहंदास नेम थेचंने 1 मानस बिसा मानस थी नीचो कीवरेता हुआ 항상 ये वोज भी जो प्रसंग छे पंचम जाती ना गणाता पोता ने तिया काम करता एक मानस पछाट जाती एक क्रिश्चन दर्म पालतो पछाट गणाती ग्णाती नो एक कार्यकर सेवक एनू पेशाबनू वासन उचकी ने फैकवा माटे मोहंदास कस्तुरबा ने कहे छा 28 वरस नी उम्वर छे अनकस्तुर भाई नी उम्वर पण इटले छे 28 मा वरसे पति पत्नी वेच्चे जगडो थाएचे कलह थाएचे कयो हूँ ए वासन नहीं उचकू तो गांती के मारा घर मा नहीं चालाए निकड़ जाओ अत्यार घर ने बार पछी मोह मचकोडएचे मोह म कोई सामन्य मानस जे आपनी सेवा करवा तत पर छे एनी सेवा करवानों आपने प्रसंगावे त्यारे आपने मोटा चिये एवु दर्शावु नहीं एना जेवा थावु नेनू कारिये ए रितेज करवु जे रिते आपनू काम कराएचे पोताना दरेक काम साते करता स्वा निर्भर हता स्वाव लंबी हता अरे पोताना वालकापवा माटे पन वालंदनू अवलंबन न लेवु पड़े एटले जाते वालकापता अने पच्छी चारे बाजु थी उंदरे वालकापवा ओ येवी कौट मां असा अस थाई चे कै आशू करी नाएव ये पन पोते जाते वालकापवा ये कोई ना पन अवलंबन राखवा मागता नो था कोई ना उपर पार खोराग ना प्रयोगों करिया खोराग ना स्वाधने जीत वो पड़े है नीःफ्र आई पुत अस्प्रुषयता निवारन पणा आई पू पंच माह वरत माँ छृद भीजा उमेर हे अस्वाध वरत स्वाधने जीतिले चे स्वाधने जीतिली बाथि इंडर्यो पर काबु आवे अने तो ब्रह्मचरिय व्रत पाली ये वी एक समझ थी, हजी जिवनना चार मा चोथा दैकामा प्रवेशा त्यार नथी, चोथा दैकामा नथी प्रवेशा त्यार एट लगे, आड़त्रिस्मा वर्षे भ्रह्मचरिय वरत्स्विकार है चे, 56 मा वर्षे दिकराने पत्र मा लखे चे, के हजी पणू मांसिक रिते तमारा बाप्रतिये विकारो थी, मुक्त थयो नथी, ये पत्र नी विगतो एमनी आत्म कथामा नथी, ये अन्यसा हित्य माझे, पण केवानू तात पर ये चे, के एक मनुष्य तरीखे पोते एविरीते जिवता हता, संपुण पणे परियावरण मित्र हता, गीता येमनों आदर्शतो, एटले गीता विशे, बारतिये संस्कृतिनों माहन पुस्तक गीता, कुरुष्णाई अर्जुन ने जे उपदेशा है प्यो, ए गीतानू अध्यान करियो, एटलूज नहीं ये गीता कंठस्थ करिया, अन्ये पच्छी तेना विशे नू भाश् अना सकती योग येमने जीवन मां सिद्ध करियो, आत्मकता माधी पसार थीये तो आपनने जुआ मले, कि दक्षिनाप्रिका मां पोतानी अंगत कई शकायते वी तमाम संपतिनों सर्जन करियो, दक्षिनाप्रिका मां लोगप्रिय थेला आ बैरिस्टर एक अभूत अंगत संपति ना हो वी जोई है ले संपतिनों वी सरजन करियो, एक काल अतो जियारे वकिलात करता त्यारे बहु उची फीली था, इंडियन ओपिनियन चला वा माटे, आशरम चला वा माटे, फीनिक्स आशरम निस्थापना करी, टॉल्स्टोय फार्म निरचना करी, टॉल 26-26 वर्षनी उम्मरे पोतानों अवाल्ज रजू करवा माटे आ बेरिष्टे रिवान, दक्षिन आपरिका जेवा पराया मुलक मा, पोतानों मीडिया हाउस सरू करे जे, पोतानों चापू सरू करे जे, ये जमाना मा, श्रम पूरुवाक्त, चलवलने नाम सुआप, आपन रिते आयों, एनी पन रस्प्रद भी गत्वच, गांधी जी जायरात आपे छे रित्षर, इनाम आपी शेम कई ने, क्या चलवलने के नाम आपो, तो भत्री जो मगनलाल गांधी शब्द सुच्वे छे, सदा ग्रह, गांधी जी लखे छे मामे यह उमेर्यो, सत्या ग्रह, गांधी जी जड सत्या ग्रही नो ता, गांधी जी सत्या ग्रही पन अता, सत्या नो आग्रह राकता इटलूज नहीं, पन सामे पक्षे रहेला सत्या ग्रहन करवानी पन इमनी तैयारी आते, ले सत्या ग्रही औन सत्या ग्रही गांधी ना जीवन ना केटला पड़ाओ आव पड़ाओ बेरिष्टर नो अभ्यास करवा जयता मोहंदास करम चंद्गा थी। त्रीजो पड़ाओ लांबो दक्षिन आफ्रिकामा तीवो सत्या ग्रही तरीके रहा। दक्षिन आफ्रिकामा जी एशियनो हता। जी हिंद वासियो हता। एमने रंगबेदनी निती नो सामनो करवो पड़तो। एमनी साथे जे अतियाचार थतो। जुदा जुदा काईदाओ आउता। हिंदू धर्म मान्यता मुझब थयला लगनो ने अस्विकारिय गणुमा एवो दक्षिन आफ्रिकामा काईदो आईवो। एनी अस्वर दक्षिन आफ्रिकामा वस्ता भारतियों उपर जुदीरित पड़ती हती। एमना घणा हको चिनवाता हता। एमनो मताधिकार नो हक चिनवाई जाए एवो काईदो आउवानो अब अधिज वस्तुओनो विरोध करतां करतां बैरिस्टर गांधी ये बाविस वर्ष दक्षिन आफ्रिकामा विताले। एक मुल्यवान पड़ा वतोट। ये समय पन इमने घणा अंग्रेज मित्रो था। ये घणा अंग्रेज मित्रो ये जोयू के आ मानस जुदो पड़े सा। एमने ट्रेन मां थी धक्को मारी ने उतारनार पन गोराओ हता। त्यारे एमनु आरीते अपमान नहीं करूजू ये वकेनार गोराओ पन हता। गांधी जीने सतत जीवन मा एक अनूबहु थाया जाए कोई एक कौम संपूण पणे सारी नथी होती अन्य कोई एक कौम संपूण पणे खराब नथी होती जे गोराओ एमनू सतत अपमान करिए अपमान आने कनू भोव थाया ए प्रिटोरिया पहुंचे छे पहली वकत त्यां सुथी जता त्राण वकत अपमाननों सामनों करे छे एवी होटल मा जवानू उठाई छे जियां के लों होटलों माली के जजे गही हुहु तमने रुम्मा जवं आपते जेस बधाँ गोराओ सते तमें जवा बेशती अमिरिकनी होटल अती रूम मा आविने तमारू खानू आपते जैस पौण बाहर तमें बधै शाते नहीं जवी शको गोराओने नहीं गमे त्यारे पेलो मानस पाच्छो आवीन थोडिक वारीन केचे मैं पुछी लिद्यू छे आवो कोई ने वांधो न थी पेली वार जी आरे एमने ट्रेन मां थी धक्को मारीने उतारवामा आवे छे ए घटना जगत मां जानी ती छे पची पोते तार करे जिक पोता ने आरीते अन गणा अनुपोव है एमने ताया आचे एमने एक सैनिक फुटपाथ पर रातरे आठ वागया पाची बाहर निकलवा बदल और चालवा बदल मारे चे प्रहार करे चे लाठी ती आरे पन आ घटना ने जोईने बचाव करना रंग्रेज मीत्र चे एमने जी अंग्रेज मीत्र अनुपोव मिल्या तेमने आ मानसमा रहेली क्षमता नो परीचे थे हो जीवनने विश्यनिती वरे जिग्णासा नो परीचे थे हो जीवन सार्थक करवानी दुन नो परीचे थे हो आमान समन्य न थी एनो जी अंदा जायवो एवा अंग्रेजुए एमने खृष्ति धर्म स्विकारे एमा घणा मित्रो उच्छु कता एमा केलन बेक पनाता तो ये मित्रो एमने खृष्ति धर्मना साहित्य नो परीचे करायो गांधी जी ने आकरशन थायो इतले धार्मिक मन्थन तिव्र धार्मिक मन्थन अनुभवता बैरिष्टर मोहंदास करम चन गांधी अध्यात्मिक मन्जवणों नी भीड मा कोनो आश्रहिले चे राइचेंद भाई नो राइचेंद भाई नामनुएक आखु प्रक्रण चे राइचेंद भाई एतले पचिती स्रीमद राजचेंद्र तरीखे प्रक्या थेला सवराष्टनाज मोर्भी पासे ववाणिया गां मा जन्मेला एक सद्ग्रुवस्त व्यवसाइथी जवेरी हता वैश्णव धर्ममा जन्मत हैलो वैश्णव कोलमा आश्रहन जैन धर्मनू करता मुंबई मा रहता आ जवेरीने महंदास करमचन गांधी रुबरू पन मलेला लामो पत्र भेवार थेयो वधा पत्रों आश्णव नहीं जैन धर्मने विशेपन नती कंव नती हिंदू धर्मने विशेपन भार मुईक्यों। आया मिने कईवो स्वधर्मस्रेष्ट चे ए गांती हिंदु धर्ममा स्थीर थाये चे हिंदु होवानू प्रामाणिक सात्विक गवरवनू भवे चे अने समग्र जीवन दर्मियान जे रिते एक विश्व मनुष्य तरीके विश्तरता जाये चे तेमा आकरे तो पोते प्रतिनिती होवानू गवरव प्रस्थापित कराये चे महापुरुष्व कोई एक प्रदेश ना कोई एक जाती ना के कोई एक दर्मना नती होता दक्षिन आफरिका मा एम बने चे केमना एक क्रिष्ट्यन मित्र एक कई आज एक कंठी पैरी चे ना वहिश्ण वह जे कंठी पैर एक पैरावडा वेली पहरावेली एक कंठी जोईने एक क्रिश्चिन मित्र है कहिए कि ते आज एक कंठी पहरी छे काडिनात तारा जेवा बवधिक ना चुब है त्यारे गांधी यह कहलो के में जे कंठी पहरी छा ने एमने मारी बाहे पहरावी छा लेकं तुटी तुमुन पहर हई के तूटी जसे वार्षा मां मडेला धर्मने दिपावेश photo माय आपेली कंठी पेरी राखे छे इंदु धर्म मा गाय अने गितानु जे महत्व छे प्रकर गउसेवक थाई जमनालाल बजाजने गउसेवा मा कामे लगाडे छे आखा बजाज कुटुम ने जमनालाल बजाजना निधन पची पन तेमना विद्वाने पन एज उपदेशा कि तमारे सद्गत पाचर सतीथवानी जरूर नथी गउसेवानु का मागल धपाओ खादी द्वारा स्वावलम्बन नो मंत्र देश ने आपे छे अने चर्खा द्वारा गेर गेर पहुंचे छे आजादीनी लडत मा खादी मात्र वस्तर तरीखे ने विचार तरीखे विस् राष्टिय केलवनी नी जरूर छे एम समझीने गामडानों उद्धार करे वा नम्रसेवा को तैयार करे एवु शिक्षण लोकोने मलवु जुईये ते विचार थी गांधी जी चेक ओग्णी सो वीच जिटला भेला गुजरात विद्ध्या पिटनी स्थापना करे चे खादी गामडानों उद्धार जीवन मा गीता गीता दर्शन मुझे बनू जीवन गौशेवा चर्म उद्धियोगने विक्सावे चे खोराग मासादगी सतच चालगू रेंटियो गातवो इंत्र विशे सबान करे चे गांतिजी मास प्रोडुक्शन नो विरोत करे चे अंत्र नो विरोत माथि करता गांतीची के चे प्रोडेक्शन बाई मास लोको बेकार ना थावा जीए लोको ने जरूरियाद पूर्तु मली रे तो कुद्रत पासे पूर्ता संसाधनों चे जगत मात्रने तेने पोताना जीवन द्वारा एबो धाइबो के तमारा लोभने थो बापो बो विकस्वानी जीर्थावानी जरूर्चे तो कुद्रत पासे पूर्तु चे आवो मानस समग्र देशने एक जुदी किळवनी आप्पा मागे चे स्वावलंबन बने देश मावलंबन किळवाई स्वदेशी प्रत्य जागरूती आवे लगूद्योंगों विक्से ग्रामुद्योंगों व शेना थी शस्त्र भगर सुतर ना तात्र ने स्वराज्य लावानुच अब दू करवा मेटे डक्षिन आफ्रिका थी 22 वरस पची उगणी सो पंदर मा परत आवेला मोंदास करम चन गांदी भारत ब्रह्मन करे छे देश ने जाने चे समझे चे न पची अमदावास्त मा पोता प्रथम कोचरब खाते आश्रम अने पची साबर मती खाते जमीन संपादन करें त्यां आश्रम स्थापे छे प्राण जीवन मेहता जिवा मित्र माड़ाई चे आई ग्रस्प्रद रोमांचक वातों चे अंबालाल साराभई जिवा मिल मालिक कोचरब आश्रम पासे ती पसा काम करता करता हाथ लुचता लुचता बाहर आवीने बेरिष्टर के चे आश्रम अत्यारे नाणा नी भीड मांचे सारू काल सवारे ग्यार वागे हूँ आश्रम है आविश्य दीव से 13,000 रूपिया रोकडानी सखावत करें चे अने बे वरस आश्रम नभी जाई चे एम ग अरिजन दंपती ने राखवा तैयार थता बेरिष्टर नी सामें आखा अम्दावाद मां विरोधनों वन्टोड फाटी नीकले चे एक ज रसोडे तमें अरिजन दंपती ने केविरी ते राखी शको त्यारे ये बेरिष्टर जीवन लालनों बंगलो कोच्रबासर मेटले आजी जे स्मारक तरीखे जानी तो चे त्यां पूते मक्कम चे अरिजन दंपती ने पूता नी नानकडी दिखरी येनू नामतु लक्ष्मी साथे राखवा माटे अने मरता पन सत्य न छोड़ू पोता नू सत्य एगे ये तुके मारा नियम मुझब एटले के अस्रम ना नियम मुझब जीवा तयार हो ये सव समान चे तो उच नीचना बेद नी हो आजी ये येवू सत्य जेमने जीवन मां अंगिकरुत करिव ते पोते हरीजन दंपती न अब दिवा तो खुब रस्प्रत चे दक्षिन आफरिका मा के विरीत सत्याग्र करेचे एना माटे तो सत्याग्र नो इत्यास आत्मकता जिटलूज मुल्यवान पुस्तक चे आत्मकता लखाई ये पेला जिवू के विरीते हिंदनू स्वराज ये के वो हो एनी संकल्म ना अब दिवाट आपने आपेचे हिंद स्वराज मां क्रम श्यह विकस्तो जतो विस्तर तो जतो आ मानस आकरे तो एम कहें एक प्रश्णा जवाब मां ज्यारे मनें पुछवा मां आयू के तमारी बेवातों वच्चे विरोधाबास जनाए तो तमने आदर्समानी ने जीवतो मानस आखेर कयो नीणंई पर आवे तियastyr गांती केच्चे मारी बेवातमां क्याने विश्यमता और समानता क्यविप्राई भेद जनाए तो मैं अंते कहिली वातने तमारे सत्य मानवी कारन के एẩट लो गांदीनो विकास थायो अवर्शे पहला कहिली वात नियंते कहिली वात ने प्रमान पुत गणवी पोते कह याच ए जगत नु अंतिम सत्य चे एवु मानता नो टा तमारों अंतरात्मा के ए स्विकारों ए सम जो पे अंतरात्माने साबूत राखो जेने क्षणे क्षणे पूताना अंतरात्मानों अवाद सामिल चुए गांधी समग्र देशने आजादी सुधी दोरी जाएचे गणी चलवलो पची आववानी बाकी जे परन्तु सवी नहीं कानून भंग अने असहकार जिवा बेशस्त्रो मातमा पासे थी आ कानून भंग करो जुओ काईदानों रखेवाल चे बैरिस्टर चे वकील चे तोई शुके चे कानून भंग पन किवी रिते सवी नहीं कानून भंग उन काईदानी वाद नहीं मानू मारा कालजानी वाद माने शे अने कालजी रुदैनी वाद मानती वखते पोताना अंतरात माने ये काईदा थी पर गणे छे एटले सवी नहीं एम के छे एक ओठी डरतो नो थी पोलीस नो भई अंग्रेज पोलीस नो भई अंग्रेज सैनिक नो भई बारतिय प्रजाना जीवन माती काड़नार आमा पुरुष चे ले चंपारण ना सत्या ग्रहमा पाण जामीन मले ते पाण जामीन नहीं स्वेकारू अमदावाद सरकीट आउस मा ओगणी सो बाविस मा जया रहे एमना पर केज ताईची ते आरे पाण के छे तमे जेने गुणों गणों चो ए गुणों हजी पन बाहर निकलीने हूँ आचरवानों चू काण के देशनी जनताने जागुरूत क करवी देशनी जनताने दोरवनी आप पी अने संकर्षना समयी मां एमने साथ आप वो ए जो गुणों होई तो ए गुणों हूँ आचरवानों चू अने काईदा मां एनी जिये कई सजा होई ते करवी ये आपनो धर्म चे इतले जह जहें के छे कि आ अदालत मां पूरूवे आवेला तमाम मनुष्यों करता तवे जुदा छो सन्मान पूरूवके ने सजा करे छे अने जह जहें के छे कदाच सरकार जो आ सजा मां कटाड़ों कर से तो राजी थनार मनुष्यों मां सव थी पेलो हूं होई पन हूं काईदा थी बंदा हेलो चू इले तमने च्व वकिलात ना अनुभोवम तमे वाचो वकिलात बंता बंता विद्यार्थी तरीके जाने छे के वकिलात ना व्यवसायमा तो खोटू करवू पड़े खोटू बोलू पड़े पन पोते पोता ना असिलने चोक कुकाई दे छे कि मने जे सत्य होई ये कहवू औरने कौट मां ए पचितो खोटा केश हैनी पासे आउता अद्ध थी आम समग्र आत्म कथा वर्गनी अंदर आगलना विद्यार्थी मा जोई ने चोरी करी ने अंग्रेजी शब्द नी जोड़नी सुधारी ने साचो स्पेलिंग लखी लेवानू सुचवता हता मास्तर ते चता नमान्तो मोह केशिणी सथिद्यों प्रथम परीचे यसे ने सीफानी समख्ष चोरी कबूलात करे चे सौनानू कडूक आपी ने बाईे करेलूक चुक्श चुक हुँआ माटे सौना नी घरमा चोरी करी कडूक पएवो इन उकली साचोरी नेुक बूलात करें से त्यार्थी लई ने पोते करेली महन भुलो नू एक आईनो आपनी समक्ष धरी देये चे अने एटले सत्य, सत्य ने मात्र सत्य आत्मकता नी प्रस्तावना मा लखे चे उँझे सत्य ने शोधी रहो चुए सत्य मने प्राप्त थरू नतिया जी जीवन नू अंतिम लक्ष चे मोक्ष मोक्ष कई रिते ना तथा कथित अध्यात्मिक के आत्मिक परिबळों थी नहीं सेवा द्वारा चे वाड़ाना मानस्ति सेवा द्वारा एने मोक्ष चुईये ची या अंतिम लक्ष सुति पहुंचू जे आने एटले एवो मनुष्य जगत्मा पुजाई जे कोई पन भेदभाव अगर एटले मात्मा गांधी मात्र भारत ना आता एतो एक अईतियासिक तत्य थयो समग्र विश्वना हता ये शास्वत सत्य चे ये शास्वत सत्य गुजराती भाषा मा प्रगट थयो चे ये मनी आत्म कथा स्वरूपे ये वाचवाने माटे आपने उत्सुक थाई तो अत्रे जिवातो रजू थाई ए वातो अधार्भुत्रिते सुग्रतित स्वरूपे ये था य प्रयोग्य क्रम्मा आपने महत्मा गांदीनी आत्म कता उर्फिर सत्यना प्रयोगों उम्हा जुवा मलशे जानमा मलशे अने जीवन परिवर्तनी एकाद लेर्खी अनुभवशे इवी श्रद्धा साथ है उमारी वाणीन विरामा पोजो आभार तन्यवात झाल